हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में टेक्स्ट को आप image के एज के साथ कैसे आप रैप कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, पहले एक image को इंपोर्ट करता हूँ मैं। इधर माउस को राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके इधर क्या है इंपोर्ट बोलता हूँ। अभी देखो इस image को लेता हूँ मैं, इसको डबल क्लिक करो आप। अभी इधर क्या है क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी देखो पहले क्या है इसका बैकग्राउंड भी रिमूव करना है मुझे, और इधर क्या है एज के साथ मुझे एक लाइन भी क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सेलेक्ट रखते हुए बिटमैप में आता हूँ। बिटमैप में आके इधर क्या है आउटलाइन ट्रेस करके है, इसमें आता हूँ। इसमें क्या है क्लिप आर्ट करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। सो इसको क्लिक करने के बाद देखो अभी ये क्या है पावर ट्रेस करके एक विंडो आ गया। अभी अभी इसमें आपको ये इधर प्रीव्यू आ जाएगा आपको। अभी इधर देखो डिटेल्स क्या है 80 है। अभी मैं इसको फुल 100% करता हूँ, यानी 100 रखा है मैंने। और स्मूथ और जो कॉर्नर स्मूथिंग है वो डिफ़ॉल्ट में जो है उतना ही रखा है मैंने। अभी इधर क्या है रिमूव बैकग्राउंड है, सो इसलिए इधर आपको थोड़ा बैकग्राउंड रिमूव हुआ है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसमें आके नन रखता हूँ मैं। सो देखो अभी बैकग्राउंड कंप्लीट बैकग्राउंड है अभी। सो इसको इतना लेने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है इधर साइड में लेता हूँ, इसको भी आप इधर साइड में ले लो। अभी ये क्या है ट्रेस हुआ है। इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ये बैकग्राउंड रिमूव करने से पहले एक क्या है एक रेक्टेंगल लेके एक स्क्वायर ले लो आप। अभी इसको एक कलर देता हूँ। अभी इसको शिफ्ट पेज डाउन करो आप, ऐसे नीचे आ गया। अभी मुझे क्या करना है, इसको सिलेक्ट रखते हुए कंट्रोल you press करना है, तो ये अनग्रुप हो गया। अभी अभी इसको क्या है डिलीट करता हूँ मैं। एक एक करके इन पोर्शन को क्या करो आप, ऐसे सिलेक्ट करके डिलीट करो आप। सो देखो अभी ये सब डिलीट हो गया अभी। सो इतना करने के बाद अभी क्या है, इस जो बैकग्राउंड हमने बनाया था ये रेड बॉक्स को डिलीट करता हूँ मैं। अभी इन सबको सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, इधर क्रिएट बाउंड्री करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। प्रॉपर्टी बार में देखो इधर क्रिएट बाउंड्री करके है। सो बाउंड्री क्रिएट हो गया अभी। अभी इसको इधर साइड में लेता हूँ। अभी इसको आप क्या करो, सिलेक्ट करके डिलीट करो आप। अभी देखो इधर क्या है, थोड़ा नॉइज जैसा लग रहा है, इसको मुझे स्मूथ करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर है इधर क्या है शेप टूल के अंदर आपको क्या है इधर स्मूथ करके एक टूल है। अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्लिक करके ड्रैग करता हूँ मैं। सो देखो अभी ऐसे ये क्या होता है, ऐसे स्मूथ हो रहा है। सो और थोड़ा इधर लेता हूँ और थोड़ा इधर भी ड्रैग करो आप, देखो अभी ऐसे स्मूथ हो रहा है। ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इस तरफ लेता हूँ, इधर भी आप ऐसे ले लो, तो देखो अभी ऐसे स्मूथ हो गया ये। सो इतना स्मूथ करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस image को अभी देखो इस image को जो हमने साइड में रखा था इसको इसके अंदर मुझे पावर क्लिप करना है। माउस इधर राइट क्लिक से होल्ड करके ड्रैग करो। ड्रैग करने के बाद जैसे इसके अंदर आते हैं तभी आपको क्लिक छोड़ना है। अभी इधर क्या है पावर क्लिप इनसाइड बोलता हूँ तो देखो इसके अंदर आ गया अभी।
अभी इसको क्या है, मुझे एडिट करना है, तो उसके लिए कंट्रोल को होल्ड करते हुए अंदर की तरफ इधर क्लिक करता हूँ तो देखो ये ओपन हो गया। अभी अभी क्या है, इस नोड को होल्ड करके इस कॉर्नर पे जैसे इधर नोड करके स्नैप होता है क्लिक छोड़ देता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी आप क्या करो, कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर की तरफ क्लिक करो तो देखो अभी ऐसे कंप्लीट ये क्या है, ठीक से ऐसे उस शेप के अंदर ये फिक्स हुआ है। सो अभी इसका आउटलाइन क्या है, इधर रिमूव करता हूँ, राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोलो आप। सो देखो अभी इसका कंप्लीट बैकग्राउंड क्या है, ऐसे रिमूव हो गया अभी। सो अभी मुझे क्या करना है, कुछ टेक्स्ट मैटर को इधर क्या है टाइप करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके इधर एक बॉक्स लिया मैंने। अभी मुझे क्या करना है, इधर टेक्स्ट टूल लेना है। टेक्स्ट टूल लेके अभी देखो जैसे लाइन के एज पे आता हूँ तो इधर एज करके आपको दिखा रहा है, और इधर क्या है कर, कर्सर का जो ये है वो चेंज होके कर्व जैसा दिख रहा है आपको। अभी और थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ आता हूँ तो देखो ये स्क्वायर डॉटेड लाइन आपको दिख रहा है। तभी आपको क्या करना है, माउस को इधर क्लिक करना है। अभी देखो इधर क्या है, कंट्रोल वी प्रेस करता हूँ तो जो मैंने कॉपी करके जो टेक्स्ट मैटर रखा था वो क्या है पेस्ट हो जाएगा। अभी टेक्स्ट अभी पेस्ट हो गया। सो अभी मुझे क्या करना है, इस image को इसके ऊपर लाना है मुझे, तो उसके लिए इसको सिलेक्ट रखते हुए शिफ्ट पेज अप करो आप, तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या करता हूँ मैं, इस नोड को होल्ड करके इधर इस नोड पे लाके छोड़ देता हूँ। अभी इसको, इस image को और थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ, थोड़ा बड़ा किया मैंने। सो इतना करने के बाद अभी मुझे क्या करना है, ये नीचे का पोर्शन कट करना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, एक रेक्टेंगल लेके इधर एज पे आने के बाद ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको सेलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करता हूँ तो देखो अभी ये कट हुआ है। अभी इसको सेलेक्ट रखते हुए जो भी इसके नीचे जो मैटर है वो मैटर सब क्या है इधर आगे आना चाहिए। अभी देखो इधर क्या है स्पेस बचा हुआ है, ये सब आगे आना चाहिए। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी इधर wrap टेक्स्ट में आता हूँ। wrap टेक्स्ट में आके आपको क्या करना है, अभी देखो टेक्स्ट लेफ्ट फ्लो हो रहा है और ये, ये क्या है टेक्स्ट फ्लो राइट करके है। अभी इसमें स्टडल टेक्स्ट में आता हूँ मैं, आके इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये क्या हुआ है, टेक्स्ट इधर एज के साथ ऐसे फ्लो हुआ है। सो ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इसको क्लिक करता हूँ तो देखो इस टेक्स्ट मैटर को क्लिक करता हूँ तो अभी देखो ये क्या है, एरो मार्क आपको दिखा रहा है। इसका मतलब क्या है, इसके अंदर और भी टेक्स्ट है। तो अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर टेक्स्ट में आता हूँ। टेक्स्ट में आके इधर पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम, फ्रेम में आता हूँ। आने के बाद आपको क्या करना है, fit text to frame आप करेंगे तो ये क्या होता है, जो भी हिडन मैटर है वो सब इसके अंदर आ जाता है। सो देखो भी ऐसा आ गया। सो ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी देखो इधर क्या है, एलिप्स टूल लेता हूँ, लेके इसको एक क्लिक करके इसे ड्रैग किया मैंने, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ड्रैग किया है, एक सर्कल आ गया अभी। अभी इसको आप क्या है इधर टेक्स्ट फ्लो लेफ्ट यानी लेफ्ट में फ्लो हो रहा है और ये राइट में हो रहा है और ये क्या है सराउंडिंग में हो रहा है। अगर आप चाहे तो स्क्वायर में भी ऐसा ले सकते हैं। ये सब ऑप्शंस आप चेक कर लेना। सो अभी के लिए क्या है इधर स्टडल टेक्स्ट लेता हूँ, लेके आप क्या है इसका डिस्टेंस भी इधर है कम ज़्यादा करके आप यूज़ कर सकते हैं।
सो देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इस सर्कल को डिलीट करता हूँ। इस तरह क्या है, टेक्स्ट को आप इमेज के एज के साथ आप फ्लो कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।